बिस्मिल्ला लख्मार रहीम पार्स अब स्पीच हम कर रहे हैं इसमें हमने आज एड़ेक्टिव और एड़वार्ब सीखना है फर्स्ट अब इस एड़ेक्टिव जैसा कि मैंने आपको पहले पताया था कि इसको आपको पर एड़ेक्टिव पढ़ा जाता है यह एड़ेक्टिव नहीं बलके अज़ेक्टिव है ड़ेक्टिव है ड़ेक्टिव है असान चीज़ें यह सिर्फ फ़ड़ी सी सिचुएशन समझ ली जाए तो असान लगता है आवर्ड डेश्क्राइब्स ट्रेट्स ट्रेट्स क्वालिटी जार नंबर आफा नउन नाउन इस नाउन को जैन में रखना है नाउन हमने पड़ा कि किसी भी चीज़ का नाम नाउन है तो उस नाउन की खुबी खामी या नंबर को जाहिर करना जो लफ जायर करता है वो अजेक्टिव होता है नौन की कोई भी खूबी, खामी, खुसियत या नमबर भी अच्छाई या बुराई, खूबी या खामी हार बंदे में होती है, हार चीज में होती है अच्छा बंदा बुरा बंदा अच्छा पैन खराब पैन साफ बोड, गन्दा बोड खूबी और खामी साथ साथ चलती है इसकी में एक्जमपल से है beautiful garden garden क ja है noun किसी चीज का नाम है उसकी खूबी को बयान किया जारा है खूबसूरट बाद तो जो noun की quality को बयान करें वो कहा है adjective bad boy गॉजा नाउन है बुरा है, बुरा है अच्छा है दोनों खूबी में आता है, खूबी या खामी हम उने कहते हैं, क्वाल्टी में ये दोनों चीज़े आ जाती है, और ये चीज़ आपने पहले ना पढ़ी हो, कि नंबर भी इसमें आते हैं, कितने अंडे जी 12, तो 12 जो है ये भी कहा है, उस न नाउन की खूबी हम आता है, और इस दोनों को मैंने इसलिए लिखा एक थोड़ी से इन में मुशाबियत है, अब आते है अड़वर्ब पर, अड़वर्ब में देखे, इट मोडिफाइज या डिस्क्राइब्स वही चीज़ है, डिस्क्राइब्स मोडिफाइज डिस्क्रा एक वर्ब, एक वर्ब को, एन अजेक्टिव, इस इजेक्टिव यो भी पड़ा, इसको भी ये वज़ाद करता है, एड़वर्ब, एन अजर एड़वर्ब, एक दूसरे एड़वर्ब की एक एड़वर्ब वज़ाद करता है, हारा होल सेंटेंस या पूरे जुमले की, एड adjective, adjective किसकी वजाद करता है? noun की सिर्फ, सिर्फ noun की वजाद करता है. जबके एडवर्ब, word की भी, adjective की भी, एडवर्ब की भी, और पूरे sentence की भी बहुत उकात करता है. इसकी चार मसाले लिखी हुई हैं. He sings loudly. जो जो मैंने चार लखी हैं चीज़ें, यह किसको बियान करता है जी वर्व को इस वर्व को इस वर्व को डिस्क्राइब किया वर्व को इस वर्व को अब उसकी वजात कर रहा है कि कितना लंबा जी वैरी डाल बहुत लंबा एंड टू क्विकली अक्सर मूमन एड़वार में अक्सर साथी जगा पर नहीं जहता है लवाई आ जाता है लवाई ग्विक से क्विकली ठीक है तो यह काम क्विकली खतम हो गया एड़वार को मजीद वजात दूसरा एड़वार कर रहा है वो है टू यह काम खतम हो गया जल्दी कितनी जल्दी टू क्विकली बहुत ही जल्दी अब इसी तरह देख है फार्चुनेटली एलवाया है फार्चुनेटली अब यह पूरे जुमले को बजात कर रहा है यह लूडली वर्ब को डिसक्राइब कर रहा है वैरी एजेक्टिव को डिसक्राइब कर रहा है तू एड़वार्ब को डिसक्राइब कर रहा है और एक्जेम्पल यू दी जाती है कि आपके जो सवाल है होते हैं How, When, Where इनके जवाब एडवर्ब देता है इनके जवाब में जो जीज आएगी वो एडवर्ब आएगी मिसाल देता हूँ एक और My brother is coming My brother is अब लिखा नहीं है मैंने वैसे बतारो My brother is coming मेरा भाई आ रहा है Come, Where, आना अब पूछा जाए भी कब आ रहा है सवाल किया जाए आपका भाई आ रहा है कब आ रहा है आप जो जवाब बताएंगे My brother is coming today वो जो today है वो क्या है एडवर्ब इसका जवाब जो है वो एडवर्ब है मेरे सवाल पूछा जाए और सवाल का जवाब जो देता है वो एडवर्ब है My brother is coming today वो जो है पूछा जाए जिए कैसे आ रहा है इसी सवाल में मजीद सवाल कर दिया जाए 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 तीक है उसका जवाब हो गया तुड़े ये डवर्ब है वो कैसे आ रहा है, आप कहें, my brother is coming today by air, by जहाज पे आ रहा है, तो यह, वो जो हो का जवाब है, यह भी एड़वर्ब है, the child is weeping, बच्चा रो रहा है, बच्चा रो रहा है, कैसे रो रहा है, कितना रो रहा है, the child is weeping bitterly, बुरी तरह रो रहा है, शदीव तरह से रो रहा है, वो, she was sleeping, वो सो रही थी, she was sleeping वो सो रही थी सवाल पूचा जैब कहा है she was sleeping वो कहा है कहा का जो जवाब आएगा she was sleeping in the room she was sleeping upstairs उपर वोली मंदल पे वski तो जवाब बात है इन सवालों के वर्ब किس सवालों में जवाब जवाल आते है उसके जवाब है वो भी arrives एड़वार्प तैय करता है तो एड़वार्प बजायर थोड़ा सा मुश्किल लगता है लेकिन अगर इसको थोड़ा सा डीपली देखा जाए तो इतिना जादा मुश्किल ने यह सी एकसाम देखे ना काइंड्स को बहुत जादा लंबी चले जाते हैं उन डीटेल में नहीं